ये देखिए गाइस, आज हम इस अपनी ग्रेवी वाली सब्ज़ी में डालेंगे आटा। तो ये देख ही सकते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग सी ट्रिक एंड tricks हैं जो कि शुरू से लेकर के लास्ट तक बहुत अमेजिंग अमेजिंग सी tricks हैं जो कि बिगनर्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। तो देखिए, जो बिगनर्स होते हैं या कभी-कभी जो लोग बहुत अच्छे खाना बनाने में होते हैं उनके साथ भी ये होता है कभी-कभी, तो नमक है वो तेज़ हो जाता है हमारी सब्ज़ी में। तो ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी के लिए है। इस तरह से लेंगे बॉयल्ड आलू। देखिए अभी हमारे पास बॉयल्ड आलू नहीं था तो हम आपको दिखा रहे हैं, फिर भी बॉयल्ड आलू ले लीजिए, छील कर छिलके को। जब हमारी सब्ज़ी पक रही होती है, ग्रेवी अच्छे से कुक हो रही होती है, तभी उसमें बॉयल्ड आलू आप डाल दीजिए। इससे क्या होगा, बॉयल्ड आलू में इतनी क्षमता होती है कि नमक को सोख कर लेगा सारा आलू। तो आपकी जो ग्रेवी में है जितना भी नमक एक्स्ट्रा है वो सारा आलू सोख कर लेगा और आपकी सब्ज़ी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो अगर ये ट्रिक समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं, नमक से ही रिलेटेड है कि अगर आपके पास बॉयल्ड आलू नहीं है तब हमें क्या करना है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस तरह से जैसे हमारी सब्ज़ी बॉयल्ड हो रही है, अच्छे से पक रही है, मगर हमको ये डर है कि नमक ज़्यादा हो गया या चख कर देखा हमने नमक ज़्यादा है उसमें, तो क्या करना है, बॉयल आलू भी नहीं है तो उसमें करना यह है कि इस तरह से आटे की छोटी-छोटी सी गोलियाँ बना करके डाल दीजिए। आपकी जितना ज़्यादा नमक हो उसी हिसाब से आप उसमें आटे की गोलियाँ डाल दीजिए, मगर आटे की गोलियाँ डालिएगा तो आटे की गोलियों की गिनती कर लीजिएगा, जिससे कि पकने के बाद आप वो आटे की गोलियाँ बाहर निकाल सकें, किसी के पास सर्विंग में ना जाएं। तो देखिए इस तरह से आटे की गोलियों को हम बाहर निकाल देंगे। देखिए दो ही डाली थी हमने, तो ये दोनों गोलियों को निकाल देंगे। ये सब्जी के साथ पकते पकते आटे की गोलियां भी पक जाती हैं साथ में। तो ये देखिए इस तरह से आप निकाल दीजिए। इससे क्या होगा, आपकी सब्जी का जितना भी नमक होगा ये गोलियां, आटे की गोलियां सोख कर लेंगी, जिससे कि आपकी सब्जी बहुत स्वाद बन जाएगी और नमक एकदम ठीक हो जाएगा। इस तो ये ट्रिक कैसी लगी ये भी बताइएगा, और इसी तरह की ट्रिक देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सब्जी बनाते हैं तो ग्रेवी में हमारे ऑयल बहुत तेज़ हो जाता है, ऑयल ज़्यादा हो जाता है जो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो फिर वही ले लेंगे आटा इस तरह से। तो देखिए इस तरह से क्या करेंगे, ऊपर ऊपर से हम इस तरह से देखिए लगाते हुए आटे को हटाएंगे। तो ये देख सकते हैं कितना सारा आटे ने सोख कर लिया है। चलिए इस तरह से आपको ऑयल नहीं समझ में आ रहा तो देखिए हाथ पर हम ड्रॉप करके दिखाते हैं आपको। ये देख सकते हैं, देखिए पूरा ऑयल ही है, ठीक है। तो आपके अगर ऑयल, आपकी सब्जी में अगर ग्रेवी में ऑयल ज़्यादा हो जाता है तो आप इसी तरह से आटा ले लीजिए और ऊपर से फिरा दीजिए। चाहे आप वो घी की सब्जी बनाएं या फिर ऑयल की सब्जी बनाएं, वो ट्रिक काम करेगी। तो I hope ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। तो नेक्स्ट देख लेते हैं।
ये देख सकते हैं हमारी ग्रेवी में मिर्च बहुत तेज़ हो जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि मिर्च तेज़ हो जाती है, छोटे बच्चे नहीं खा पाते, तो क्या करना है, इस तरह से घी लेंगे, देसी घी। सब लोगों को पता है देसी घी खाना बहुत ज़रूरी होता है, हेल्थ के लिए, हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है, तो खाना चाहिए। तो इस तरह से क्या करेंगे, अपनी सब्जी में, ग्रेवी में डाल देंगे आप देसी घी। इससे टेस्ट भी बढ़ जाएगा हमारी सब्जी का और इसकी जो मिर्च होती है वो भी कम हो जाएगी। तो इस तरह से आप मिक्स कर दें, फिर सर्व करें तो आपकी मिर्च नहीं लगेगी। जिस हिसाब से आपकी मिर्च हो उस हिसाब से आप घी ऐड कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं पूरी सब्जी में घी नहीं ऐड करना चाहते हैं, जैसे कुछ लोग तेज तेज मिर्च की खाते हैं, कुछ लोग नहीं खाते हैं, बच्चे नहीं खा पाते हैं तेज़ मिर्च, तो आप घी ऐड कर सकते हैं बच्चों के खाने में। तो आई होप ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। तो देखिए ये छोटी छोटी सी tricks जो होती हैं ना, ये हमारी दादी, नानी, मम्मा वगैरह बताती रहती हैं, तो इनको ज़रूर फॉलो करें। ये छोटी छोटी सी tricks आज हम ले करके आए हैं, तो प्लीज़ अगर ये सारी ट्रिक एंड tricks आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और एक मोटिवेशन के लिए एक कमेंट ज़रूर करके बताइएगा, जिससे कि थोड़ा सा हमको अच्छा लगेगा कि हमारे पुराने जो ट्रिक एंड tricks हैं आप लोग सीखना चाहते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से ऑयल को आप ले लेंगे। एक बात और, ये आटा आपका ख़राब नहीं होगा, आप इस तरह से कर लेंगे, आपके ऑयल लग जाएगा आटे में, तो उसी आटे को मिक्स करके आप रोटियां बना लेंगे, आपकी चपाती बहुत अच्छी और नरम बनेगी। आई होप ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्रिक। देखिए इस तरह से हम कुकर में कोई भी चीज़ बनाते हैं तो क्या होता है, कभी-कभी या तो वो सामान थोड़ा होता है या फिर तली में ज़्यादा तेज़ की गैस होने की वजह से जल जाता है। तो इस तरह से देखिए तली में डाल देंगे, एक थाली में पानी लेंगे और तली में कुकर को रख देंगे और इस तरह से कुकर के ऊपर भी थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कुकर जल्दी ठंडा हो जाए। क्योंकि कुकर जल्दी ठंडा हो जाएगा तो उसमें कुकिंग प्रोसेस है वो बंद हो जाएगा, तो क्या होगा, हमारा सारा खाना बेकार नहीं होगा, स्मेल सारे खाने में नहीं जाएगी। और बहुत अच्छी ट्रिक है ये, ये भी अमेजिंग सी ट्रिक है, तो आप जान ही सकते हैं। और यही प्रोसेस यही प्रोसेस आप सिंक एरिया में जाकर भी कर सकते हैं, नल के नीचे यानी अपने टैप के नीचे ऐसे कर दीजिए, आपके खाने में बिल्कुल पानी नहीं जाएगा। बहुत अच्छी ट्रिक है, तो आई होप ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्योंकि इस समय आने वाली हैं गर्मियाँ, जो कि हम लोगों का मन यही करता है, लेडीज़ों का सबका, कि हम पंखे में बैठ कर काम कर ले। तो पंखे में बैठकर प्याज या लहसुन अगर ये छीलते हैं ना, तो इसके छिलके जो होते हैं वो उड़े उड़े घूमते हैं, पूरे घर में बिखर जाते हैं, जो कि हमें बाद में साफ़ करना बहुत दिक्कत करता है। तो इस तरह से एक बाउल में पानी ले लेंगे, उसमें डाल देंगे प्याज, प्याज या लहसुन कोई भी चीज़ हो डाल देंगे आप उसमें, तो ये भीग जाएगा, जिसकी वजह से आपका प्याज उड़ेगा नहीं। और ये बहुत अच्छी ट्रिक है। और इससे एक प्रोसेस और होगा, यानी एक काम और होगा कि ये प्याज पानी में पड़ने की वजह से इसकी जो झार है वो आंखों में नहीं लगेगी, काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है। अगर आप इस तरह से प्याज ज़्यादा मात्रा में काटते हैं और पंखे में काटते हैं बैठकर तो पानी में ज़रूर डालें, इससे आपके आंखों में लगेगा नहीं और छिलके भी नहीं उड़ेंगे। तो आई होप आपको ये ट्रिक, छोटी सी ट्रिक है मगर काम की है, ये भी अच्छी लगी होगी। तो अगर ये छोटी छोटी सी tricks हमारी अच्छी लगती हैं तो मोटिवेशनल के लिए एक लाइक तो कर दीजिएगा प्लीज़। रिक्वेस्ट है आप लोगों से हमारी कि आप लोगों का लाइक करने में बिल्कुल भी पैसा नहीं जाएगा या फिर बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से एक से दो सेकंड का काम है लाइक करना या फिर कोई कमेंट करना। तो चलिए आई होप ये सारी ट्रिक एंड tricks अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी हैं तो please like, subscribe and share करिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में amazing amazing kitchen tricks and trick के साथ।